Now dear students, July attempt मतलब जुलाई 2021 में CA Foundation को जो एग्जाम हुआ था जिसका रिजल्ट 13 सितंबर को आया था, राइट, उसके रिजल्ट के अकॉर्डिंग हम लोग पहले भी बोलते आए हैं कि भी जैसे कि क्रिकेट में 300 प्लस स्कोर एक एलाइट ग्रुप में कन्वर्ट कर देते हैं हम लोग, वैसे ही सी CA Foundation में भी हमारे को 300 प्लस एक एलाइट ग्रुप काउंट होता है और साथ में 320 प्लस तो हम ये बोल सकते हैं एलाइट प्लस। तो first of all I congratulate Shuhavi for scoring 326 marks in CA Foundation.
Thank you so much sir, it was all because of your effort.
Right बच्चे, तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि Shuhavi ने हमसे ऑनलाइन कोचिंग ली थी, राइट। अब सबके माइंड में रहता है कि online and face to face, क्योंकि अभी तक जो भी सर्कमस्टांसेस हुए ड्यू टू कोविड, बच्चों को फेस टू फेस से ऑनलाइन में कन्वर्ट होना पड़ा। तो Shuhavi, सबसे पहली बात यह है कि आपको फर्स्ट स्टेप क्लियर करने पर कैसा लग रहा है?
सर बहुत अच्छा लग रहा है फर्स्ट स्टेप क्लियर करने पे। It it is feeling like it is a milestone because as you all know CA is a long journey. Even the first step feels like big. So and I would like to thank all of you because आप सबके बिना ये बिल्कुल ना हो पाता।
बिल्कुल बात बिल्कुल ठीक है बच्चे, आपकी मेहनत भी आप हमारे साथ है, यानी कि दो फैक्टर्स काउंट करते हैं, टीचर्स की नॉलेज और बच्चे की मेहनत, यही दोनों मिलकर धीरे धीरे अपना माइलस्टोन्स कवर करते रहते हैं टू बिकम अ CA। तो Shuhavi, सबसे पहला क्वेश्चन मेरे पास यह है कि भी आ, अभी तक आप फेस टू फेस स्टडी की होगी आपने, तो जब आप लोगों ने ऑनलाइन कन्वर्ट किया और क्योंकि सर्कमस्टांसेस ऐसे थे हम कुछ कर भी नहीं सकते थे, तो एक बीच में ना थिन लाइन होती है, face to face online, face to face अच्छा रहता है, ऑनलाइन ऐसा कुछ है, क्योंकि अभी तक हम लोग सब फेस टू फेस पढ़े होते हैं, तो क्या कोई ऐसी डिफिकल्टी ऑनलाइन पढ़ते वक्त आपको लगा?
Yes sir. सर स्टार्टिंग में तो सब बच्चों को ही ऐसे होता है कि ऑनलाइन और फेस टू फेस में फेस टू फेस बेटर है, बट डिस्पाइट दी पैंडेमिक आप सबने हमारे साथ कभी भी कनेक्टिविटी नहीं छोड़ी, जो सबसे अच्छी चीज़ थी।
हम्म हम्म
तो हमें जब भी अपने सारे मॉड्यूल्स और सारी वीडियोस मिल जाती थी, उसके बाद सर हमसे रेगुलर बेसिस पे टेलीग्राम के थ्रू और जूम मीटिंग्स के थ्रू कनेक्टेड रहते थे। इवन ऑनलाइन भी they used to keep a check on us कि हम कितना पढ़ रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं और हमारा क्या रूटीन है पढ़ने का। तो फिर उससे हमें बहुत हेल्प मिलती थी, क्योंकि हमें लगता था कि आप अभी भी देख रहे हो कि हम कैसे पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं। तो ऐसा नहीं था कि बस आप हमें पढ़ाई जा रहे हो और हमें पता ही नहीं कि हम कर भी रहे हैं वो या नहीं। तो आप हमें कॉन्टीन्यूसली मॉनिटर करते थे।
तो कहने का मतलब यह है कि ऑनलाइन में भी जैसे फेस टू फेस में डंडा रहता है टीचर का, ऑनलाइन में भी चेक रहता था आप लोगों के ऊपर, ठीक है ना?
यस सर, पूरा।
हाँ बिल्कुल बात ठीक है, ये जो चीज़, ये एक एक्स्ट्रा फीचर था हम लोगों का कि हम लोग बच्चे के साथ कनेक्ट रहते थे, वो ठीक है। पर एक माइंड बच्चे के माइंड जब ज्वाइन करता है ऑनलाइन तो एक सबसे बड़ी रहती है कि फेस टू फेस में तो मैं डाउट्स आराम से ले लूँगा, उसी टाइम क्लास में ले लूँगा, क्लास के बाद ले लूँगा। तो कभी ऑनलाइन में कभी ऐसा नहीं हुआ कि डाउट आ गया तो टीचर से कैसे पूछें, या डाउट पूछ, पोस्ट कर दिया तो टीचर ने रिस्पॉन्ड लेट किया, कुछ कभी ऐसी कोई प्रॉब्लम?
सर ऐसी कोई प्रॉब्लम कभी नहीं आई, बस एक जो डिफरेंस होता था कि तुम रिकॉर्डिंग देखते हुए अपने डाउट्स नोट डाउन कर लो और उसके बाद जैसे ही हम आपको बोलते थे या किसी भी टीचर को डाउट मैसेज करते थे हमें साथ ही साथ रिप्लाई आ जाता था।
हम्म हम्म
और वो भी आप हमें ऑडियो मैसेजेस भेज देते थे और आप हमें कह देते थे कि हम कॉल करके डाउट ले लें, तो वो जब तक हमारा डाउट क्लियर नहीं हो जाता था आप हमें अच्छे से उसकी पूरी क्लैरिटी देते थे और अच्छे से समझाते थे।
बिल्कुल ठीक है, चलो अच्छी बात है Shuhavi कि आपने 326 स्कोर किया और जो कि एक अपने आप में माइलस्टोन है, क्योंकि फर्स्ट स्टेप अगर अच्छा रहे, कहते हैं ना all goods if starts good, right? कहते हैं ना क्रिकेट में भी, मैं क्रिकेट का एग्जांपल इसलिए देता हूं क्योंकि हमारी जो जर्नी रहती है वो क्रिकेट की तरह रहती है, टेस्ट मैच की तरह रहती है कि जैसे ही आप अगर इनिंग यानी कहते हैं कि जब भी स्कोरिंग स्टार्ट होती है, अगर आपका पहले टाइम अच्छा निकलता है तो एंड अच्छा निकलता है आपके पास। तो Shuhavi, once again congratulations from my team and I wish कि मैं आपको बिल्कुल फर्स्ट अटेम्प्ट में ही इंटर और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सीए, सीए बनता देखूं और जल्दी से मैं भी बोल सकूं कि Shuhavi Jindal, राइट बच्चे?
Thank you so much sir. Yes sir, thank you so much sir for everything you have done for us.
Right
It was very great studying from you.
right right sir, thank you Shuhavi for being a good student for us, right?
Thank you.
Take care. Now first of all I am congratulating Nishant for scoring 313 marks. जो 300 का जो टारगेट होता है, यानी कि 300 प्लस, हम CA Foundation में उसको एलाइट ग्रुप में काउंट करते हैं। तो Nishant, आपका स्कोर जो है वो 313 है और आपने first step with a bang clear किया है, तो कैसा लग रहा है सबसे पहले तो मुझे ये बताइए।
सर अभी तो बहुत अच्छा लग रहा है। अ, मेरा मतलब ऐसे कोई इंटेंशन नहीं था कि ऐसे 300 प्लस, मैंने बस था कि बस क्लियर करना ही करना है, फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना ही करना है।
बिल्कुल
तो मैंने अपना फुल लगा दिया, 100% अपना दिया और फिर अब 300 प्लस है या 200 प्लस है उससे मुझे कोई मतलब नहीं था, बस हाँ क्लियर जरूर हो जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बट देखिए आपने जो मेहनत की तो, और इसका मतलब जो आपकी हार्ड वर्क था जो आपका, वो राइट डायरेक्शन में था कि विद द इंटेंशन कि मुझे क्लियर करना है, अच्छे से देना है अपना 100%, और वो 300 प्लस आ गया आपका स्कोर, राइट?
Yes sir.
हाँ, तो जैसे कि आप ऑनलाइन स्टूडेंट थे, अक्सर एक स्टूडेंट के माइंड में रहता है कि भी एक फेस टू फेस और ऑनलाइन दोनों में वो हमेशा कंपैरिजन तो करता ही करता है। अब जब वो कंपैरिजन करता है तो नेचुरली फेसबुक के फेस टू फेस के अपने कुछ प्लस पॉइंट्स हैं और ऑनलाइन के कुछ अपने हैं जो भी है आपके पास। आपको कभी ऐसा नहीं लगा कि भी मैं ऑनलाइन पढ़ रहा हूं और कहीं फेस टू फेस होता तो मुझे ज्यादा अच्छा लगता?
नहीं सर, मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगा क्योंकि जैसे मैंने वन प्रेप पे भी क्लास किया और फिर मैंने इंटरनेट पे बहुत कुछ सर्च किया, जो मेरे क्वेश्चंस डाउट होते थे ये भी मैंने सर्च किया, तो कंटेंट बहुत इजीली अवेलेबल होता है और टीचर्स जो थे वो बहुत अच्छे से रिकॉर्डेड बैच में भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते थे।
हम्म।
और अगर किसी एक दो क्वेश्चन में अटक भी जाता था मैं, तो टेलीग्राम ग्रुप के थ्रू आपने भी बताया और मेरी सिस्टर थे वो भी, उन्होंने भी बताया, तो ऐसा मुझे तो कभी लगा नहीं।
हम्म। हम्म।
और बस फिर है कि खुद से मेहनत करना होता है, अगर ये किसी क्वेश्चन में अटक गए तो पास्ट क्वेश्चन जो सॉल्व किए उससे थोड़ा हिंट लेके और वो क्वेश्चन मुझे करना होता है।
बिल्कुल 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 ठीक है। मैं अभी आपका स्कोर देख रहा था, आपकी मार्कशीट देख रहा था, तो मैं अपने असिस्टेंट से बात भी कर रहा था, असिस्टेंट से, कि भी अक्सर जो स्टूडेंट का फियर फैक्टर रहता है ना, एक सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, राइट, बट अब देखा कि मैंने आपका जो मैक्स, जो मैक्सिमम स्कोर भी है वो भी मैथमेटिक्स में है। तो आप बताइए कि बच्चों को कि भी मैथ्स में कैसे तैयारी करनी है, एक फियर फैक्टर कैसे अपने माइंड से हटाना है ताकि वो कम से कम अच्छा स्कोर कर सके मैथ्स में, ताकि उनका फाउंडेशन क्लियर हो जाए।
सर एक्चुअली मैं क्या करता था कि जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि एक एक चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करते हैं कि एक चैप्टर, लेकिन एग्जाम में ऐसा तो नहीं होता, एग्जाम में एक क्वेश्चन किसी एक चैप्टर से दूसरा बिल्कुल अलग चैप्टर से, ऐसे होता।
राइट, बिल्कुल।
तो मैंने उसी ढंग से अपना माइंड मेकअप किया कि अ, जैसे बुक एक वॉल्यूम कंप्लीट होती थी बुक की, तो उसमें मैंने उस बुक को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया।
हम्म। राइट।
और फोर पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद हर दिन का मेरा टारगेट रहता था कि जो पहले पार्ट का पहला क्वेश्चन जो है, हर पेज का पहला क्वेश्चन वो मैं प्रैक्टिस करूंगा, फिर अगले दिन जो दूसरा पार्ट है उसमें हर पेज का पहला क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगा।
हम्म। हम्म।
ऐसे है कि कुछ पेजेस में जो स्टार्टिंग के क्वेश्चन होते हैं वो इजी होते हैं, फिर जो बाद के क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े हार्ड होते हैं।
हाँ बिल्कुल।
तो वो मुझे मतलब ऐसा नहीं होता था कि एक दिन पूरा इजी ही प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो पांच मिनट में ही हो गया, एक दिन बहुत हार्ड प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो पांच सवाल में ही थक गया, ऐसा कभी नहीं लगा।
हाँ, यानी कि स्मार्टली एक्ट किया आपने।
तो ये पूरा हाँ, प्रैक्टिस ऐसे मैंने किया।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ठीक है। हाँ, कभी कभी ऐसा होता है कि भी जो लेसन सिंपल है उसको करने के बाद बच्चे को लगता है कि मुझे तो मैथ्स आ गया, बट जब मुश्किल आता है तो वो डीमोटिवेट हो जाता है।
हाँ।
आपने ऐसा नहीं किया, आपने उसको ग्रुपिंग कर दी ताकि मुश्किल आसान सब कुछ एक साथ रहे, ताकि बैलेंस आपका जो माइंड है वो बैलेंस्ड रहे सारा का सारा। Right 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 right, बहुत अच्छी।
सर, एक और इसमें मैंने ये चीज अज्यूम किया कि स्टूडेंट्स करते हैं कि अ, एक जंग जैसी हो जाती है, आज या तो क्वेश्चन नहीं या तो मैं नहीं, ऐसा हो जाता है एग्जाम में, लेकिन एग्जाम में ऐसा किया नहीं जाता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैंने अपने एग्जाम में नाइन्टी क्वेश्चन से सिर्फ अटेम्प्ट किए, मैंने दस सवाल छोड़े भी थे और उसमें से फिर मेरे एटी फाइव नंबर आए थे।
अच्छा, इसका मतलब आपके 90 अटेम्प्ट करने के बाद इस, इसका मतलब आपकी जो एक्यूरेसी है वो अबव 90% है, राइट? 85, 90 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए और 85 मार्क्स आए, तो इसका मतलब तो आपकी जो एक्यूरेसी अबव 95% हो गई आपके करीब, है ना? That's good, that's good. तो इसके लिए कंसेप्ट्स क्लियर रहे, सारा का सारा क्वेश्चंस रहे, मॉड्यूल्स करते रहे आप सारा का सारा। तो कभी कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं आई आपको कि आपको कोई डाउट आया और आपने टीचर को डाला और टीचर ने उसका रिप्लाई लेट किया हो या नहीं किया हो?
अ, नहीं सर, ऐसा कोई डाउट तो नहीं हुआ कि वैसे फर्स्ट ऑफ ऑल तो डाउट ऐसा कुछ हेवी डाउट होता नहीं था। एक क्वेश्चन में एक पॉइंट जैसे कुछ मिस कर गया वो डाउट होता था मेनली।
हम्म।
फिर टीचर्स ऐसे अ, ये नहीं कि छोड़ देते थे क्वेश्चन। हाँ, कभी कभार होता था कि एक दो घंटे लेट आता था रिप्लाई, लेकिन टीचर्स कुछ काम कर रहे होंगे, ये मैं इग्नोर करता था ये सब बात।
हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं कि किसी टीचर ने कभी कोई रिप्लाई का जवाब ही नहीं दिया, या फिर ऐसा भी नहीं कि टीचर्स ने कभी कुछ बताया नहीं, ऐसा कोई बात नहीं था।
हाँ। यानी कि टीचर से कनेक्टिविटी हो जाती थी as a student, online student, right?
और सर ये रिकॉर्डेड लेक्चर्स का ये भी होता था कि जब मेरा फीजिबल टाइम था तब मैं पढ़ रहा हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वही मैंने कहा ना, फेस टू फेस और ऑनलाइन के अपने प्लस पॉइंट्स हैं। फेस टू फेस में क्या है कि टीचर, टीचर से डायरेक्ट कनेक्टिविटी होती है, बट ऑनलाइन में क्या होता है कि जब आपको अपना चाहिए कि आज मैं इस टाइम पे फ्री हूं तो चलो मैं अब ये पढ़ लेता हूं, आज मेरा ये इस टाइम पे मूड है, यानी अपने आप को अगर चॉक आउट पूरा टाइम टेबल बनाया हो तो मुझे नहीं लगता कि भी ऑनलाइन में भी आप स्कोर नहीं कर सकते अच्छा, है ना? राइट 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 राइट, बिल्कुल बात ठीक है कि भी अगर सब कुछ ठीक है और आप अपने हिसाब से पढ़ते हैं तो ज्यादा वो भी बिल्कुल बेनिफिशियल रहता है स्टूडेंट के स्कोर के लिए। तो Nishant, wish you all the best for the future. मैं यानी कि एक मेरे को कॉन्फिडेंस है आप पर कि आप जल्दी यानी as per the first attempt करते करते जल्दी से ही सीए अपना प्रीफिक्स ऐड कर लोगे, राइट?
Thank you sir,
हाँ, wish you all the best बच्चा, टेक केयर।
very much.